हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। आज हम बनाएँगे फटे हुए दूध का मीठा। कि दूध फट गया तो उसमें हमने आधा नींबू का रस डाल दिया था एक दो मिनट तक चलाते हुए। इसको और अच्छे से पका लेना है, फिर गैस बंद कर देना है। ज़्यादा नहीं, एक दो मिनट तक ही, क्योंकि ये फट चुका था तो इसमें नींबू डाल दिए तो और जल्दी से ये हो चुका है। तो दस मिनट बाद हम आपको दिखाएँगे। ये देखिए, दस मिनट बाद हम आपको दिखा रहे हैं, थोड़ा ठंडा हो चुका है तो कितने अच्छे से ये दूध एकदम जम गया है, फटा हुआ। पनीर जैसा हो चुका है ये। आप चाहे तो इसका पनीर भी बना सकते हैं। जब ठंडा हो जाए तभी आपको इसको छानना है। देखिए, इसे हम एक कटोरी में छान रहे हैं। जो ये सारा पानी है उसे हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। आप चाहे तो पनीर भी बना लें। आधा लीटर दूध था, वो फट गया था। उसमें नींबू डालकर हमने इसको और अच्छे से पका लिया तो ज़्यादा पनीर हो गया इसमें। तो इसमें हम चीनी डालकर बनाएँगे। इतना ही एक कटोरी, आधा किलो में इतना निकला है दूध फटा हुआ और ये इतना पानी निकल गया। देखिए इसको गैस पे हमने रख दिया भगोने को। इतना पनीर हमारा निकला है। अब इसमें हम दो चम्मच चीनी डालेंगे। दो चम्मच ही चीनी डालेंगे, ज़्यादा मीठा नहीं, नॉर्मल मीठा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चीनी मेल्ट होने देंगे इसको चलाते हुए पकाना एक दो मिनट तक। इसके एक दो मिनट बाद हम आपको दिखा रहे हैं चीनी मेल्ट हो चुका है। दो तीन मिनट तक चलाते हुए आपको इसको पकाते रहना है एकदम अच्छे से। हल्का ब्राउन हो चुका है, ये देखिए हमने गैस बंद कर दिया। देखिए रेडी हो चुका है खाने के लिए। फटे हुए दूध में आप चीनी मिलाकर ऐसे पका कर खाएँ तो बहुत ही टेस्टी लगता है। बहुत लोग पानी के साथ ही दूध को जलाते हैं तो बहुत सारा समय लगता है दूध को, उसको छान कर फिर आप इसमें चीनी डालकर पकाएँ तो बहुत ही जल्दी हो जाता है खाने के लिए। ये देखिए कितना टेस्टी है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए और भी रेसिपी लाते रहेंगे। आप भी ज़रूर बनाइए और गर्मा गर्म खाइए।